Hello guys welcome to Charapona Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो I hope दोस्तों कि आज की वीडियो की टाइटल और थंबनेल देख के आप लोगों को पता चल चुका होगा कि आज की वीडियो किस रिगार्डिंग होने वाले हैं। तो दोस्तों, मैंने जैसे कि लास्ट मेरा एक वीडियो पे आप लोगों को वादा किया था, जिस वीडियो पे मैंने आप लोगों को यह समझाया था कि सुशांत भाई के साथ जो कुछ भी हुआ है वो एक गाड़ी के अंदर होने का पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा है। लोकेशन के बारे में मैंने आप लोगों के सामने पूरा एक्सपोज कर दिया। सुशांत भाई की टाइम ऑफ डेथ जो भी मैंने क्लियर करके आप लोगों के सामने रखा, I hope कि इसके बाद आप लोगों का और कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि Sushant Singh Rajput कितने बजे एक्सपायर कर गए और ऐसा कौन सा जगह हो सकता है जिस जगह पे Sushant Singh Rajput के साथ ये कांड हो सकता है। और उस जगह में यह भी मैंने प्रूव करने की कोशिश किया था कि जो भी कांड हुआ है सब कुछ गाड़ी के अंदर होने की पॉसिबिलिटी सबसे ज्यादा है। और इसके रिलेटेड मैंने आप लोगों को कई सारे सबूत भी दिखाए थे, कई सारे फोटोज रिलेट करता हुआ आप लोगों को दिखाया था कि ये जो पिक्चर आप देख पा रहे हैं, अगर सिचुएशन कुछ ऐसा होता तो सुशांत भाई की गले में जो दाग हम देख रहे थे वो दाग ऐसे हो सकता था। और साथ ही साथ इसके इसके साथ कौन रिलेट करता होगा ये भी मैंने आप लोगों के सामने थोड़ा बहुत हिंट दे दिया था। अब इस वीडियो के जरिए, जैसे कि मैंने वो वीडियो के जरिए आप लोगों को यह कहा था कि मैं अलग एक वीडियो बना के आप लोगों के सामने ये प्रेजेंट कर दूंगा कि सुशांत भाई के गले में जो दाग था, जो लिगेचर मार्क था, वो मार्क बेसिकली एक वायर का था, यानी किसी वायर से ही, या फिर चाहे वो वायर हो या फिर चाहे वो कोई पतला सा रस्सी हो, कोई केबल हो, तो इसके जरिए ही सुशांत भाई के साथ जो भी हुआ है उस चीज के वजह से ही हुआ है। यह भी मैं आज की वीडियो में आप लोगों के सामने प्रमाण करने की कोशिश करूंगा। अब इस वीडियो में मैं एक ऐसा फोटो आप लोगों के सामने रखूंगा। I don't know कि उस फोटो के जरिए यूट्यूब के तरफ से कोई परेशानी मुझे झेलनी होगी या फिर नहीं, पर मैं कोशिश करूंगा कि वो फोटो आप लोगों के सामने रख के उसे मेडिकल पर्पस बताने की। तो सबसे पहले प्लॉट, I hope कि जो लोग मेरा वो वीडियो देखे हैं उन लोगों को प्लॉट पता चल गया था कि सुशांत भाई को गाड़ी में डालने के बाद, जैसे कि रोड के अंदर ओपन रोड में कुछ नहीं किया जा सकता था, शायद मार पीटने के बाद गाड़ी में डालने के बाद पीछे से वो अटैक किया गया था। अब पीछे से अगर अटैक किया जाएगा तो ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि जो दाग आएगा वो दाग पीछे का कुछ ऐसा आएगा। ये वीडियो मेडिकल पर्पस यूज किया जा रहा है, मेडिकल एंगल से समझाने के लिए ही ये फोटो को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये जो दाग है दोस्तों, ये जो दाग है, ये दाग आपको देख के अब नहीं लगेगा कि Charapona कोई केबल का दाग ये नहीं हो सकता है। इतनी मोटी एक दाग केबल का कैसे हो सकता है? तो तुम कैसे क्लेम कर रहे हो कि ये केबल का दाग है? क्योंकि केबल का जो दाग होगा वो तो पतला सा होगा ना, इतना चौड़ा दाग तो नहीं होगा। तो इस जगह पे है मेन कहानी। अब मेन कहानी पे हम फोकस करेंगे। मेन कहानी जो था वो था ये। दोस्तों, इस व्यक्ति का चेहरा शायद आपको याद रहेगा, जिसका नाम है नीरज नवारी, मेकअप आर्टिस्ट मुंबई का। तो Sushant Singh Rajput की केस के दिन ये व्यक्ति Sushant Singh Rajput की फ्लैट में, Sushant Singh Rajput की घर पे आया था। police आने के बाद ये व्यक्ति आया था और सबसे मेन जो फोकस करने वाली बात था इस व्यक्ति के अंदर वो था कि अगर यह व्यक्ति कोरोना के चलते अपनी पूरी सेफ्टी मेंटेन करके चल रहा था तो इनकी दोनों हाथ में ग्लव्स होना चाहिए था और मुंह पे मास्क जरूर रहना चाहिए था। तो सब कुछ मिला के देखते हुए आपको मुंह पे मास्क तो जरूर दिखेगा, पर दोनों हाथ पे इनका ग्लव्स नहीं दिखेगा। तो एक हाथ पे ग्लव्स क्यों? यह है मेन और सबसे अहम सवाल कि अगर कोरोना के चलते इन्होंने हाथ पे ग्लव्स डाले हैं तो क्यों एक हाथ पे एक हाथ क्यों खाली है इनका? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो ग्लव्स इन्होंने पहने हैं, ये gloves basically no fingerprint gloves है। यानी इस ग्लव्स पहनने के बाद अगर कोई काम किया जाएगा तो इसका कोई फिंगरप्रिंट आता नहीं है। और वैसे ही कोई भी ग्लव्स में फिंगरप्रिंट वगैरह आते नहीं है। आप अगर एक प्लास्टिक की ग्लव्स भी आप आपके हाथ में चला लेते हो तो कोई भी फिंगरप्रिंट आने वाला नहीं है। और ये जो ग्लव्स है ये बेसिकली रबर का ग्लव्स है, तो रबर के ग्लव्स में तो और भी कुछ नहीं आएगा। अब आते हैं मेन पॉइंट पे। तो एक मेकअप आर्टिस्ट जिसके साथ Sushant Singh Rajput का उतना अच्छा संपर्क नहीं था, नीरज जिसके साथ Sushant Singh Rajput का उतना गहरा बॉन्डिंग नहीं था, मैं कह रहा हूं कि गहरा बॉन्डिंग हो सकता है कि फिल्म इंडस्ट्री में चलते, हो सकता है कि कोई दूर दूर का कोई फिल्म में इन्होंने मेकअप किया होगा जो कि हम लोगों को पता नहीं, या फिर इधर मुझे पता नहीं, पर कौन आएगा देखने के लिए, जिसके साथ गहरा संपर्क होगा वो ही ना आएगा। Sushant Singh Rajput की केस में सुशांत के साथ ऐसा हो गया है, सुशांत ने ऐसा कर लिया है, तो जो नजदीक का जो सबसे क्लोजेस्ट लोग रहेगा वो ही ना मिलने के लिए आएगा, वो ही ना आखिरी बार देखने के लिए आएगा। तो सुशांत के साथ इनका कोई दूर दूर का उतना खास संपर्क नहीं था, फिर भी ये व्यक्ति को किस लिए बुलाया गया था, क्यों आए थे और क्या कांड करके गया था? वो कांड बस यही करके गया था ये व्यक्ति कि ये जो दाग हम देख पा रहे हैं, ये दाग बेसिकली दोस्तों था, ये था मेन दाग।
ये जो पतली सी जो दाग आप लोगों को दिख रहा है, ये है मेन दाग। और इस मेन दाग को अब अगर ये फोटो लीक होने के बाद, क्योंकि सब किसी को पता था कि Sushant Singh Rajput की फोटो लीक होने वाला है, यानी लीक होगा ही होगा क्योंकि वो एक स्टार है, तो कितना भी सिक्योरिटी मेंटेन करे इनका फोटो बाहर जाएगा। और बाहर जाते ही मैं जो एक ये लाइन मैं हमेशा इस्तेमाल करता हूं कि हर एक एस एस आर एक एक ब्योमकेश बख्शी है, तो झट से वो लोग पकड़ लेगा कि ना भैया ये कोई कपड़े का दाग हो ही नहीं सकता। ये जो अगर ये दाग जो है वो अगर इतनी मोटी नहीं रहता, अगर ये जो मेन जो दाग इनके गले में आया था यही दाग बस रहता तो कोई भी पकड़ लेता कि इतनी पतली सी दाग कोई केबल या फिर कोई वायर का ही हो सकता है। और जिसके कारण police के तरफ से शायद, क्या हम ये क्वेश्चन नहीं रख सकते कि शायद police के तरफ से उनको बुलाया गया हो या फिर उन लोगों के तरफ से इनको बुलाया गया हो, घर वाले की तरफ से, यानी Sushant Singh Rajput की घर की मैं चार सर्वेंट की बात कर रहा हूं, आप फैमिली वाले मत समझ लीजिएगा। तो वो चार सर्वेंट, वो police वाला शायद यही कुछ प्लान किया था कि हमें, हम लोगों को तो पता है कि Sushant Singh Rajput बेचारा को मार दिया गया है, अब अगर लोग ये पता लगा ले तो कौन फंसेगा? आदित्य ठाकरे, उसके बाप, शिवसेना सरकार, ये लोग ही तो फंसेंगे। और अगर आदित्य ठाकरे और उनकी बाप फंस गया तो हम लोगों की नौकरी तो जाएगा ही, ऊपर से कुछ एक्स्ट्रा भी मिल सकता है। तो जिसके कारण कहानी को कुछ ऐसे सेट करना होगा ताकि किसी को पता ना चले कि ये जो दाग है ये कोई केबल का या फिर वायर का दाग है। तो जिसके कारण कोई जल्दी से जल्दी एक मेकअप आर्टिस्ट को बुलाओ और बुला के इस दाग को ऐसे बनाओ ताकि देख के लगे कि ये दाग एक कपड़े की ही है, यानी जो कपड़ा घर में टांगा हुआ था फैन के साथ उसी कपड़े का ही ये दाग है। और जिसके कारण वो मेकअप आर्टिस्ट आया और जल्दबाजी में ये फोटो मैं आप लोगों के सामने पूरा नहीं रख पा रहा हूं, ये फोटो मैं पूरा कंप्लीटली यानी पूरा जो पिक्चर है वो मैं अपनी इंस्टाग्राम पे मैं पोस्ट कर दूंगा। और जो लोग अभी तक मेरे इंस्टाग्राम पे नहीं विजिट किए, इसके बहाने इंस्टाग्राम पे विजिट भी कर लीजिएगा, वो फोटो को भी देख लीजिएगा और इंस्टाग्राम में फॉलो भी कर लीजिएगा। यानी एक दिल में दो पंछी। जो कि मैं कह रहा था कि ये जो दाग है, ये दाग अगर मैं आप लोगों के सामने पूरा रख पाता तो आप देख पाते कि ये दाग यहां पे जाके खत्म हो चुका है और ये दाग यहां पे जाके खत्म हो चुका है, यानी जिस सर्कल में बनना चाहिए उस सर्कल में तो बना नहीं, ये तो हम लोग पहले दिन में ही पकड़ लिया। पर जो एग्जैक्टली जो केबल का या फिर वायर का जो निशानी होते हैं वो कुछ ऐसा ही होता है।
और अगर आप केबल या फिर वायर को दिमाग में रखते हुए इस दाग को देखेंगे तो डेफिनेटली आपके नजर में आ जाएगा कि हाँ, Charapona ने सही पकड़ा था। ये जो नीचे का जो लाइन है यही है मेन लाइन, ऊपर का जो लाइन है वो थोड़ा सा धुंधला है, जस्ट पॉलिश करने के बाद छोड़ दिया गया था और जिसके वजह से ऊपर का लाइन धुंधला, नीचे का लाइन इतना टाइट और इधर थोड़ा मेकअप ज्यादा हो गया, इधर मेकअप ज्यादा हो गया। पर डेफिनेटली जब रस्सी को खींचा गया तो इधर थोड़ा सा और इधर थोड़ा सा प्रेशर ज्यादा पड़ने की वजह से यहां का जो लाइन का जो साइज है और यहां का जो लाइन का साइज है यानी थिकनेस, वो थिकनेस में फर्क आ गया है। तो जिसके कारण ये आसानी से समझा जा सकता है। और ये महाशय का फोटो देखते हुए इस महाशय की पूरा चरित्र के बारे में, इनकी काम के बारे में और सुशांत भाई के साथ इनके संपर्क के बारे में सब कुछ डिटेल में ध्यान में रखते हुए मैं कम से कम ये कंक्लूजन में आ सकता हूं कि ये व्यक्ति जो गया था वो इस क्राइम को ढकने के लिए गया था, क्राइम के ऊपर क्राइम के ऊपर थोड़ा सा रंग चढ़ाने के लिए गया था, जिस रंग के द्वारा पूरी केस को सफेद बना दिया जाए। यानी Sushant Singh Rajput की गले में तो वो लाल दाग किया था, पर केस को पूरा सफेद रंग से रंग दिया था। और इनकी जो कोशिश है, इनकी कोशिश नाकामयाब हो गया, क्योंकि Sushant Singh Rajput की फैन है हम। हम लोगों की आंखों के नीचे से कुछ हो जाएगा हमारी स्टार का और हम पकड़ नहीं पाएंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता। और अगर यही है, अगर ऐसा ही कुछ है, तो इस जगह पे सबसे बड़ा सवाल यही रहता है कि police रहते हुए कैसे ये काम हो गया, police की मौजूदगी में कैसे ये काम हुआ, ये सबसे बड़ी सवाल खड़ा होता है आज के दिन में। क्योंकि डेफिनेटली बात है कि अगर police रहते हुए Sushant Singh Rajput की गले में वो मार्किंग का जो, जो केबल का जो दाग है, उस दाग को अगर मिटाया जा रहा है, उस दाग के साथ छेड़खानी किया जा रहा है, अगर एग्जैक्टली ओरिजिनल सबूत के साथ छेड़खानी किया जा रहा है, तो ये अगर police सपोर्ट कर रहे हैं तो ये एनालिसिस करना कोई भी बड़ी बात नहीं है कि किसी को बचाने के लिए किया जा रहा है। और मैं हमेशा एक बात पे फोकस करता हूं कि police अगर किसी को बचाना चाहते हैं तो वो रूलिंग पार्टी की जो मेन सदस्य है, उन सदस्य यानी रूलिंग पार्टी की मेंबर्स को police हमेशा प्रोटेक्शन देने की कोशिश करता है। और उस टाइम पे जो रूलिंग पार्टी की मेंबर था वो तो मैंने बता दिया, आदित्य ठाकरे और आदित्य ठाकरे की पिता, इन दोनों को police प्रोटेक्शन दे रहा था ताकि हो सकता है कि ऐसा कुछ बाहर ना आए। और ये एक छोटा सा कहानी के माध्यम से, ये एक छोटा सा एनालिसिस के माध्यम से दोस्तों, क्या ये क्लियरिटी नहीं आता है? क्या ये क्लियर नहीं होता है कि अगर पुलिस, अगर परमवीर वाजे ये कोशिश कर रहा था कि किसी को बचाने के लिए, तो क्या हम ये एनालिसिस नहीं लगा सकते कि ये लोग जिनको प्रोटेक्शन देना चाहते हैं वो आदित्य ठाकरे हो सकते हैं? क्या ये एनालिसिस लगाना गलत है? तो बस दोस्तों, इस वीडियो के जरिए मैंने एक छोटा सा फोटो के माध्यम से कम से कम आप लोगों के सामने ये रख पाया कि सुशांत भाई के साथ जो चीज हुआ था, जो कांड हुआ था, वो गाड़ी के अंदर एक केबल के माध्यम से या फिर एक रस्सी या फिर एक वायर के माध्यम से ही हुआ था। तो इसके रिगार्डिंग आपका अभी क्या ओपिनियन बन रहा है? क्योंकि Charapona ऑलरेडी, अगर आप Charapona की एक रेगुलर व्यूअर है तो आपको पता चल चुका होगा कि हमारी सुपरस्टार Sushant Singh Rajput को किस जगह पे खत्म किया गया था, कितने बजे खत्म किया गया था, कैसे खत्म किया गया था और वो कौन सा ऑब्जेक्ट था जिस ऑब्जेक्ट के जरिए खत्म किया गया था। I hope कि मैं आप लोगों के सामने ये चीज रख पाया। आप बारी है आप लोगों की ओपिनियन की कि इसके रिगार्डिंग आप क्या सोच रहे हैं। I hope कि इस वीडियो की इंफॉर्मेशन आप लोगों को बहुत दमदार लगा, अगर आप समझ पाए तो। और साथ ही साथ आप लोगों का जो भी कहना है आप लोग प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन ओपन है, कमेंट सेक्शन पर कह सकते हैं। और जो लोग वो फोटो को डिटेल में देखना चाहते हैं मेरे इंस्टाग्राम पेज पे विजिट कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। साथ ही साथ Charapona को फॉलो भी कर लीजिएगा। तो बस दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे मेरा नेक्स्ट किसी वीडियो पे। टिल then सबको ही खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा। टाटा।